Hello everyone, welcome back to my new blog. तो आज है मम्मी डैडी की wedding anniversary. मम्मी और डैडी की शादी के कंप्लीट हो चुके हैं thirty four years, I think thirty five है, मैं कंफ्यूज हो गई हूँ थोड़ा सा। तो uh, इसीलिए मैं जा रही हूँ मम्मी डैडी को जेड स्क्वायर मॉल लेकर और वहाँ मैं कराऊंगी उनको शॉपिंग। ये मेरी तरफ से ट्रीट है और आज की पूरी जो भी मैं डेकोरेशन या जो भी सेलिब्रेट करने वाली हूँ वो मेरी तरफ से ही ट्रीट है। तो पहले मिनिसो वाले स्टोर पे आ गए थे, यहाँ पर हमने देखा। फिर उसके बाद हम लाइफस्टाइल में आ गए थे, यहाँ पे डैडी को जो भी जीन्स वगैरह लेनी थी मेंस वाले में, वहाँ पर हम लोगों ने जीन्स ली और टी शर्ट ली और बउआ वेट कर रहा था, देखो कितने दो दो बैग भर गए थे। उसके बाद मम्मी ने भी लिए कपड़े। उसके बाद हमने यहाँ पर चेकिंग कराया जो बिल चेक होता है। एंड फाइनली जो मम्मी को कपड़े ले लिए, डैडी को ले लिए। फिर यहाँ पर बात हो रही थी बउआ के लिए, तो डैडी बोले थे बउआ के ले लो और तुम भी अपने ले लो। तो मैंने कहा कि नहीं, आज आप लोगों का डे है तो आप लोग ले लो और उसके बाद मैं और बउआ बाद में आकर शॉपिंग करेंगे। फिर हम लोग सुपर 99 वाले स्टोर पे आ गए थे, यहाँ पे हमें कुछ घर के लिए चीज़ें लेनी थी। मम्मी ने बोला कि वो भी ले लेते हैं क्योंकि किचन भी मैं ही देखती हूँ तो वो भी मेरा गिफ्ट हो जाएगा। उसके बाद हम नीचे आ रहे थे कार पार्किंग में और फाइनली हम कार पार्किंग में आ गए थे। यहाँ से अब हम लोग निकल रहे हैं घर के लिए, तो क्योंकि हमें घर में भी सेलिब्रेट करना है, एनिवर्सरी पार्टी मनानी है, केक कट वगैरह करना है, तो इसलिए हम लोग सोच रहे थे कि यहाँ पे हम लोग टाइम से निकले हैं। तो मम्मी यहाँ पे पहले सामान लगा रही हैं अच्छे से बैग, जिससे कि बैठने में प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि डैडी को सब कुछ ओके चाहिए होता है, उनको बैठने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। हमें भूख लगाई थी तो हम यहाँ पर आ गए थे यादव जी फ्रूट चाट वाले, ये बहुत ही फेमस है और ये फिफ्टी रुपीज़ की ये फ्रूट चाट देते हैं। अगर आप लोग यहाँ पे आते हैं, कानपुर में रहते हैं, तो यहाँ की चाट ज़रूर खाइएगा। इनको करीबन तीस से चालीस साल हो गए हैं और अब तो अगल इनके साइड में बगल में बहुत सारे खुल गए हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा इन्हीं की चलती है क्योंकि ये बहुत पुरानी है। फिर यहाँ से हम लोग निकल चुके थे और मैं एक शॉप पर रुकी क्योंकि मुझे केक लेना था और कुछ डेकोरेशन का सामान लेना था, वो भी मैंने लिया। ये यहाँ पर ही मुझे एक ये किदवई नगर में मिल गई थी शॉप, तो यहाँ से फाइनली मैंने पैक करा लिया था और गाड़ी मैंने लगा दी थी सामने की तरफ। वहाँ पर देखो आप मेरी गाड़ी खड़ी है। फिर उसके बाद हम मिठास में आ गए थे क्योंकि बउआ कह रहे थे कि मुझे कुछ खाना है खाना है, तो फिर मिठास हम लोग आ गए। यहाँ पर कुल्फ़ी फालूदा, रबड़ी फालूदा, मम्मी ने रसमलाई खाई। तो इस तरीके से हम लोगों ने सब कुछ खाया, बउआ रबड़ी फालूदा खा रहे हैं। फिर मैं बिल काउंटर पे आ गई थी, बिल पे किया। उसके बाद हम लोग बाहर निकल आए थे।
मैंने मम्मी डैडी से कह दिया था, आप लोग गाड़ी में बैठो चल कर तब तक फिर मैं बिल पेमेंट करके आती हूँ। बिल पे किया, उसके बाद मैं आ गई और गाड़ी में बैठी, जो भी मुझे पैक कराना था वो मैंने यहाँ से पैक करा लिया था घर के लिए। और फिर हम लोग आ गए थे अपने फ्लैट में और फ्लैट में सब सामान निकाला। फिर उसके बाद क्योंकि बिल्कुल शांत पड़ा हुआ था, मैं और बुआ चले गए थे, डेकोरेशन सिर्फ़ हम ही लोगों को करनी थी। उसके बाद मैं आई और ये जो हैप्पी एनिवर्सरी वाला जो ये लेटर्स होते हैं उनको सब लगाया। तब तक सभी लोग आने भी लगे थे क्योंकि सेवन बज गया था ऑलरेडी। उसके बाद हम लोगों ने म्यूज़िक प्ले किया, डांस किया और क्योंकि अभी बाद में हम लोग करने वाले थे केक कटिंग जो होती है उसको सोचा था पहले थोड़ा एंजॉय कर लेते हैं। और यहाँ पे देखो सभी आंटी लोग कैसे डांस देख रही हैं, सब लोग यहाँ पर बैठकर डांस देख रहे थे और हम लोग यहाँ पर डांस कर रहे थे। फिर डैडी आ गए थे और आठ बज गया था, तो आठ बजे हम लोगों ने सारा रेडी किया और मम्मी यहाँ पे मना कर रही हैं कि कैंडल वगैरह मत लगाओ।
Happy anniversary to you. भाभी, पूजा भाभी, पूजा भाभी।
उसके बाद फिर मैंने भी डैडी को केक खिलाया और फ़ोटो खिंचवाई। फिर उसके बाद मम्मी को केक खिलाया और फ़ोटो क्लिक कराई। मेरे केक खिलाने के बाद फिर बाकी सब लोगों के साथ फ़ोटो शूट हुआ, सब लोगों ने फ़ोटो खिंचाई साथ में। ढेर सारी family photo, group photo, individual photo, solo photo, सब कुछ हुआ। खूब इंजॉय किया। मम्मी यहाँ पर दूसरे वाले जो एक कृष्णा है, कान्हा है, मतलब उसको बुला रही हैं कि दोनों बैठकर उसके साथ फ़ोटो खिंचाते हैं। तो उसके बाद फिर हम लोग आ गए थे अपने <laughs> मेन जो पॉइंट होता है ना नाश्ते वाला, बस वो स्टार्ट हो गया था। यहाँ पर खूब नाश्ता चल रहा है, केक पहले खाया गया, उसके बाद समोसे, कोल्ड ड्रिंक वगैरह हम लोगों ने खाया। और ये फिनिश करने के बाद फिर हम लोगों ने डिसाइड किया कि क्यों ना कुछ इंस्टा पे रील्स बनाई जाए, जब सभी लोग साथ में हैं तो ग्रुप में रील्स बनाना बहुत अच्छा है। हम लोगों ने कुछ स्लो मोशन शूट किया एंड उसके बाद डिसाइड यहाँ पे कर रहे थे क्या सॉन्ग पे <laughs> बनेगा, कौन कैसे कैसे एंट्री लेगा, यही सब किया हम लोगों ने, खूब इंजॉय किया। सो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, टिल then.